मध्य प्रदेश के ग्वालियर में एक बार फिर भरोसे के कत्ल की उस वक्त सामने आई जब 90 साल के बुजुर्ग की देखभाल करने वाली केयर टेकर ने भरोसे में लेकर बुजुर्ग के मकान हड़प कर अपने नाम रजिस्ट्री करा ली। इस मामले में रजिस्ट्रार की भूमिका पर भी सवाल खड़े हो जाते हैं। दूसरी ओर देखा जाए तो रजिस्ट्रार कार्यालय में रजिस्ट्री की उपस्थिति में व्यक्ति ने पूछा जाता है कि यदि आपकी सहमति है क्या नहीं। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में एक बार फिर से भरोसे को कत्ल की उस वक्त सामने आई जब 90 साल के बुजुर्ग की देखभाल करने वाली केयर टेकर ने भरोसे को लेकर बुजुर्ग के मकान को हड़प लिया। इस मामले में रजिस्ट्रार की भूमिका पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। दूसरी ओर देखा जाए तो रजिस्ट्रार कार्यालय में में रजिस्टर की उपस्थिति में व्यक्ति से पूछा जाता है कि आपकी सहमति है क्या नहीं, पर इस तरह का कोई भी सवाल पीड़ित से नहीं पूछा गया। अब बेबस बुजुर्ग न्याय के लिए सभी जगह गुहार लगा चुके हैं, मगर न्याय की उम्मीद नहीं दिख रही। कई जगह इन्होंने आवेदन भी दिया है, पर अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। रिटायर्ड बुजुर्ग व्यक्ति को अपनी जान का खतरा भी बना हुआ है, क्योंकि जब केयर टेकर भरोसे में लेकर मकान की रजिस्ट्री करवा सकती है तो मकान हड़पने के लिए मुझ पर हमला भी करवा सकती है। मामला ग्वालियर के रहने वाले रिटायर्ड प्रिंसिपल का है। सुरक्षा की दृष्टि से अब इन्होंने पूरे घर में सीसीटीवी कैमरे भी लगाए लिए हैं। ग्वालियर के चेतकपुरी में रहने वाले रजिस्ट्रार प्रिंसिपल हैं जीएल कुलश्रेष्ठ ने पत्नी की मौत के बाद देखभाल के लिए एक महिला केयर टेकर को रख के तौर पर रख लिया था, मगर केयर टेकर महिला ने अपने पति के साथ मिलकर बुजुर्ग को भरोसे में लेकर बुजुर्ग मकान की रजिस्ट्री और नामांतरण कर अपने नाम करवा लिया। ताज्जुब की बात यही रही कि रिटायर्ड प्रिंसिपल इस बात से अनजान बने रहे कि उनके मकान की रजिस्ट्री किसी और के नाम हो गई है। पूरे मामले का खुलासा उस वक्त हुआ जब केयर टेकर महिला मकान की रजिस्ट्री अपने नाम कराकर मकान बेचने के लिए रिटायर्ड प्रिंसिपल के अमेरिका में रहने वाले उसके बेटे को इस बात की खबर दोस्त से लगी, जिसके बाद बुजुर्ग को इस धोखाधड़ी का पता चला तो मानो कि ज़मीन पाम के नीचे से खिसक गई। अब बुजुर्ग अपने खुद के मकान के लिए सभी अधिकारियों से मिलकर धोखेबाजी महिला और उसके पति के खिलाफ मामला दर्ज कराने के गुहार लगा रहा है, मगर अब तक कोई सुनवाई नहीं की गई है। वहीं इस मामले में रजिस्ट्री करने वाले अधिकारी भी भूमिका भी संदिग्ध लग रही है, क्योंकि गवाह के तौर पर साइन करने के बाद उनके मकान की रजिस्ट्री दूसरे के कैसे हो गई।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम doctor G C N Kulshreshtha.
आपकी क्या समस्या चल रही है? आप लगातार कई बार
समस्या ये है कि लता मेरे यहाँ खाना बनाती थी और पवन भी मुझको कभी कभी बैंक ले जाता था।
ये पवन कौन था?
पवन लता का आदमी, उसका हस्बैंड। और उसके बाद चार छः महीने बाद लता ने कहा कि मेरे बच्चे अंकल बड़े हो रहे हैं, आपको मैं बुलवा लिया करूँगी गाड़ी भेज के और मेरे यहाँ खाना खा लिया करो।
कितने सालों से वो काम कर रही थी आपके यहाँ?
वो 2006 अगस्त से।
2006 से काम कर रही थी। कभी उसके द्वारा कोई गलती वगैरह की गई?
हैं?
कभी कोई उसने गलती वगैरह कोई की?
नहीं, गलती कोई बात ही नहीं हुई। काम बना, वो तो खा, खाना बनाती थी बस।
अब ये जो मकान की आपकी जो शिकायत है वो आपको कब पता लगी और कैसे लगी?
पवन ने 28 अगस्त को मुझसे कहा कि अंकल आपको गवाही पे दस्तखत करना है, लता कोई प्रॉपर्टी खरीद रही है। मुझको ले गई है रजिस्ट्रार ऑफिस। मैंने हंड्रेड परसेंट विश्वास था कि ये धोखा नहीं देगी, लड़की की तरह से उसे मानता था। तो वास्तविकता में ये हुआ कि उसने मेरे ही मकान के कागज़ बना के लाकर और उन पे मेरे दस्तखत करा लिए और ये चीज़ मुझको दूसरे दिन सवेरे पता पड़ा।
सुनने में ये भी आ रहा है कि आपकी जान को खतरा भी है।
और नेचुरली ये पंकज कुशवाहा वगैरह ये लोग सब इसी तरह के आदमी हैं और मैं और मैं अकेला रहता हूँ।
सुरक्षा की दृष्टि से आपने अभी आप ये अभी अकेले रहते हो, सुरक्षा की दृष्टि से लगाया है आपने, सुरक्षा के लिए लगाया है।
मैंने गार्ड लगाया हुआ है, पेमेंट करता जी। सुरक्षा के दृष्टिकोण से मैंने गार्ड लगाया हुआ है। एक गार्ड ये रहता है और एक गार्ड रात को दस घंटे रहता है।
दूसरा सवाल हमारा ये है कि आप रजिस्ट्रार ऑफिस गए, क्या रजिस्ट्रार ने आपसे पूछा कि आप मकान बेचने आए हो?
रजिस्ट्रार ने कुछ पूछा तो था, और मुझे अभी इस वक्त कुछ ध्यान नहीं रहा आ रहा है, समझे?
मतलब इस तरह का सवाल नहीं किया कि आप मकान बेचने आए हो।
नहीं नहीं, कोई बात ही नहीं हुई। मकान मकान मैंने अपने मकान को बेचने का कभी सोचा भी नहीं था और आज भी नहीं सोचा है।
अभी आपको क्या खबर आ रही है कि क्या कह रही है वो लता?
मुझे कोई खबर नहीं आ रही क्योंकि मेरे पास।